नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम SRIKANT KUMAR, आप देख रहे A2Z PROCESS। आज हम बात करने वाले इस video में दोस्तों अभी अभी आधार कार्ड का न्यू पोर्टल ऐप्स जारी किया गया है। अब दोस्तों इसी ऐप्स के द्वारा आधार कार्ड में कुछ काम किया जाएगा। तो दोस्तों इस ऐप से आधार कार्ड में क्या-क्या काम होगा, कौन-कौन सी सर्विस ऐड किया गया है, तो दोस्तों अगर आप जानना चाहते हैं तो इस video को complete देखना होगा। इस video में पूरी डिटेल्स में स्टेप बाय स्टेप करके बतलाने वाले हैं। तो चलिए दोस्तों video को शुरू करने से पहले मेरे चैनल पर नए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को प्रेस कर लीजिए ताकि मेरा video को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंच पाए। तो चलिए दोस्तों video को शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले क्या करना होगा, तो सबसे पहले दोस्तों मोबाइल का प्ले स्टोर को ओपन कर लेना है। सर्च बॉक्स में टाइप करना है उमंग, उसके बाद सर्च के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों इस प्रकार से ऐप्स देखने के लिए मिल जाता है। और दोस्तों ये ऐप्स गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का है। तो दोस्तों इस ऐप्स को सबसे पहले अपना मोबाइल में इंस्टॉल कर लेना है। तो चलिए इस ऐप्स को हम इंस्टॉल कर लेते हैं। दोस्तों यहाँ पे देखिए इंस्टॉल होना शुरू हो गया है, तो चलिए थोड़ा हम वेट कर लेते हैं। दोस्तों ऐप्स इंस्टॉल हो गया है, तो चलिए इस ऐप्स को सबसे पहले हम इस प्रकार से ओपन कर लेते हैं। दोस्तों ऐप्स यहाँ पे देखिए ओपन होना शुरू हो गया है। दोस्तों सबसे पहले यहाँ पे अपना लैंग्वेज को सिलेक्ट कर लेना है। उसके बाद दोस्तों इस बॉक्स पे टिक आउट कर देना है। उसके बाद नेक्स्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए इस प्रकार से ऐप्स ओपन हो जाता है। और दोस्तों ऐप्स ओपन होने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए जो आधार कार्ड का नया ऐप्स यानी नया पोर्टल जो जारी किया गया है, तो दोस्तों इस प्रकार से दोस्तों यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। तो दोस्तों जैसे आप इस पे क्लिक करते हैं तो दोस्तों यहाँ पे देखिए दो ऑप्शन देखने के लिए मिल जाता है, लॉगिन और रजिस्टर के ऑप्शन। तो दोस्तों अगर आप पहले से अकाउंट क्रिएट कर रखे हैं तो दोस्तों लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक करके लॉगिन हो जाना है, या फिर दोस्तों अगर आप पहली बार हैं तो दोस्तों आपको रजिस्टर के ऑप्शन पे क्लिक करके सबसे पहले अपना अकाउंट यहाँ पे क्रिएट कर लेना है। दोस्तों जैसे फिर आपका अकाउंट क्रिएट हो जाता है उसके बाद लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों इस बॉक्स में अपना मोबाइल नंबर को फिलअप कर देना है। उसके बाद दोस्तों जो भी अपना मनपसंद से पिन नंबर बनाए थे इसमें आपको फिलअप कर देना है। उसके बाद लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों लॉगिन होने के बाद कुछ इस प्रकार का इंटरफेस देखने के लिए मिल जाता है। और दोस्तों आधार कार्ड का जो नया पोर्टल जारी किया गया है जो फर्स्ट में ही आपको यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। तो दोस्तों आधार कार्ड का न्यू पोर्टल पे जाने के लिए अब आपको क्या करना होगा, तो दोस्तों सिंपल से आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आधार कार्ड का न्यू पोर्टल इस प्रकार से ओपन हो जाता है। और दोस्तों आधार कार्ड का कुछ सर्विस यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। Download Aadhaar, offline e K Y C, generate virtual ID, payment history, ऑथेंटिकेशन हिस्ट्री, ये सारा चीज़ को आप यहाँ से चेक कर सकते हैं, डाउनलोड कर सकते हैं आधार कार्ड। और भी दोस्तों आप क्या-क्या काम कर सकते हैं, तो दोस्तों यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन दिया गया है लॉगिन का, लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है और क्लिक करने के बाद दोस्तों अगला पेज इस प्रकार से ओपन हो जाता है। दोस्तों इस बॉक्स में अपना आधार नंबर को फिलअप कर देना है। उसके बाद दोस्तों इस कैप्चा कोड को इस बॉक्स में फिलअप कर देना, सेंड ओटीपी के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आधार कार्ड के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उस नंबर पर एक ओटीपी को सेंड किया गया है और उस ओटीपी को इस बॉक्स में फिलअप कर देना है। उसके बाद लॉगिन के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। दोस्तों आधार आईडी से लॉगिन होने के बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए कुछ सर्विस इस प्रकार से देखने के लिए मिल जाता है। तो दोस्तों इस पोर्टल पे आप जो यहाँ पे जो दिख रहा है, जितना भी सर्विस दिख रहा है, यही सर्विस के दोस्तों आप यहाँ पे अभी फिलहाल ये सर्विस का आप काम कर सकते हैं। और दोस्तों बाद में जो है कि सर्विस और यहाँ पे ऐड किया जाएगा। तो दोस्तों अगर आप आधार कार्ड को डाउनलोड करना चाहते हैं तो दोस्तों जैसे आप इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो दोस्तों यहाँ पे देखिए अभी जो बतला रहा है रॉन्ग, यानी कहने का मतलब है दोस्तों कि अभी ये जो है कि नया पोर्टल जारी किया गया है, इसलिए दोस्तों अभी जो है कि सही से वर्क नहीं कर रहा है। अगर आप नेक्स्ट टाइम ट्राई करते हैं तो दोस्तों यहाँ से आप आधार कार्ड को बहुत आसान तरीका से डाउनलोड कर सकते हैं। और दोस्तों यहाँ पे जितना भी सर्विस दिया गया सभी का काम दोस्तों यहाँ से आप कर सकते हैं। और दोस्तों बाद में यहाँ पे और भी ऑप्शन को ऐड किया जाएगा। तो दोस्तों इस प्रकार के अभी बहुत बड़ी अपडेट आया है। और दोस्तों अगर आप वेबसाइट के माध्यम से आप यहाँ पे आना चाहते हैं तो दोस्तों फिर ब्राउजर को ओपन करके और ब्राउजर में टाइप करना है उमंग। उसके बाद दोस्तों इसी प्रकार से आप जो है कि इस पोर्टल पे आ सकते हैं और यहाँ से आप काम कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों video अगर पसंद आए तो video को एक लाइक कर दीजिएगा और मेरे चैनल पर नए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन घंटी को भी प्रेस कर लीजिएगा।